Hello, welcome back to my channel, I am Saba Naaz. कैसे हैं आप लोग? तो जैसे कि सबको पता है कि इस टाइम गर्मियाँ बिल्कुल रिकॉर्ड तोड़ वाली पड़ रही है। गर्मियों में हमारी हालत तो ख़राब हो ही जाती है, इसके साथ हमारी स्किन, हमारे हेयर, इन सब की भी बैंड बज जाती है। जिनकी oily skin होती है उनके लिए तो बहुत बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, because इस गर्मी के सीज़न में oily skin वालों की तो लिटरली बैंड बज जाती है और मेरी oily skin है तो मैं बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ कोई DIY share करूँगी जो कि आपको देंगे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट, because ये ना मैंने खुद खुद पर्सनली ट्राई करे, टेस्ट करे, बहुत अमेजिंग वर्क करते हैं। अगर आप लोगों ने मेरा बताया हुआ skin care इस गर्मी के सीज़न में फॉलो करा तो ट्रस्ट मी गाइस, आप ना मुझे thank you बोलने वाले हो ये ट्राई करने के बाद। तो उस thank you के लिए मैं अपना welcome आपको अभी दे देती हूँ, ज़रूर ट्राई करना। और अगर आप मेरे चैनल पहली बार आए तो हमेशा मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर देना, मेरी वीडियो को लाइक कर देना एंड कमेंट में बताना कि आप लोग आप DIYs पर ट्रस्ट करते हो या नहीं करते हो, because मैंने देखा कई लोग नहीं करते हैं, कई लोग तो मतलब मुझे लगता है DIYs ही फॉलो करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो के साथ। Let's get start. Thing first, एक आदत आपको ना रेगुलरली, मतलब सिर्फ गर्मी नहीं, सर्दी गर्मी जैसा भी महीना आपको एक आदत ज़रूर डाल लेनी चाहिए।
तो सुबह उठते ही आपको सबसे पहले क्या काम करना है, आपको दो से तीन ग्लास गुनगुना पानी पीना है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये आपके स्किन पे रेडियंस लाता है, आपको ना वेट लॉस में भी हेल्प करता है, आपका मेटाबॉलिज्म इंप्रूव करता है, आपके हेयर क्वालिटी इंप्रूव होती है, स्किन क्वालिटी काफ़ी इंप्रूव होती है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं।
सो, जो सेकंड चीज़ है जो आप कर सकते हो वो है एक C T M routine follow करना। सी टी एम मतलब होता है क्लिनजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग। ये तीनों चीज़ आपको दिन में दो बार करनी है, मॉर्निंग में और नाइट में, मतलब सोने से पहले आप कर सकते हो, शाम को भी कर सकते हो, मतलब जैसे जैसे आपको कंफर्टेबल होता है उस तरीके से आप दो बार दिन में ये वाला प्रोसेस ज़रूर फॉलो करो। और मैं आपको ना इसमें कोई ऐसे नहीं बताने वाली, मैं सारा DIYs बताऊंगी, आप DIYs के थ्रू कैसे सी टी एम फॉलो कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फेस को क्लेंस करना है।
तो क्लिनजिंग के लिए मैं ले रही हूँ बेसन और मुल्तानी मिट्टी। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। इससे अगर आप अपना फेस क्लेंस करोगे ना तो आपका ना ऑयल रिड्यूस हो जाएगा, स्वेट रिमूव हो जाएगा, इम्प्योरिटीज़ निकल जाएंगी सारी, डेड स्किन रिमूव हो जाती है, एक्ने से भी फाइट करता है, आपके black heads, white heads, pigmentation, tanning, जो भी चीज़ें सारी अच्छे से क्लीन हो जाती है, लाइक मतलब लिटरली क्लीन करता है आपके स्किन को।
सी टी एम में से सी तो हमारा हो गया, क्लिनजिंग तो हो गई है। Now second step आता है टोनिंग।
तो आप रोज़ वाटर को भी एज अ टोनर यूज़ कर सकते हो। It helps to naturally hydrate your skin, it has antioxidant properties that nourish and protect the skin, shrink your pores, it has antibacterial properties also जो कि आपके एक्ने को रिमूव करने में काफ़ी हेल्प करती है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो आप इसको एज अ टोनर ज़रूर यूज़ कर सकते हो।
सो सी टी, अब आ रही है एम की। एम मतलब मॉइस्चराइज़र। तो आपको एक अच्छा मॉइस्चराइज़र, अब आप लोग सोचोगे कि गर्मी हो रही है, वैसे स्किन इतनी ऑयली हो जाती है, हो जाता है, तो मॉइस्चराइज़र क्यों लगाएं? बट आपको स्किप नहीं करना है, मॉइस्चराइज़र लगाना है। बट डिपेंड करता है कि गर्मी के सीज़न में आप ट्राई करो कि जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र लगाओ, लाइट मॉइस्चराइज़र लगाओ, बट मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाओ। तो मैं आपको कोई बाहर का मॉइस्चराइज़र नहीं बताने वाली हूँ, बहुत ही ईजी एंड बिल्कुल सटीक बेस्ट बताने वाली हूँ।
सो, यहाँ मैं एलो आइस क्यूब यूज़ कर रही हूँ। इसको जस्ट कट करके फ्रीज़ कर देना और आपकी आइस क्यूब रेडी हो गई है।
इससे क्या होता है, सुबह सुबह मॉर्निंग में आप इसको यूज़ करोगे ना तो आपकी जो पफिनेस होती है ना स्किन की, फेस की, वो रिड्यूस होती है। आपका सनबर्न से बचाता है एलोवेरा, आपकी स्किन को मतलब डीपली मॉइस्चराइज भी करता है, स्किन एजिंग से फाइट करता है, इन्फेक्शन, एक्ने, रेडनेस, मतलब काफ़ी हेल्प करता है, आपकी स्किन को काफ़ी हेल्दी बनाता है। तो आप इसको एज अ मॉइस्चराइजर यूज़ कर सकते हो।
सो, हमारी क्लेंजिंग हो गई, टोनिंग हो गई, मॉइस्चराइजिंग हो गई। अब हमारा फोर्थ स्टेप आता है जो कि वी वी आई पी स्टेप है, मतलब वेरी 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 इंपॉर्टेंट।
वो है यूज़ सनस्क्रीन डेली, मतलब दो से तीन बार आपको सनस्क्रीन डेली लगानी है। ये ना आपको हार्मफुल यूवी रेज होती है सन की, उससे बचाता है, आपको प्रीमेच्योर एजिंग से बचाता है, सनबर्न से बचाता है, टैनिंग से बचाता है। इनफैक्ट मतलब आपकी ओवरऑल जो आपकी स्किन हेल्थ होती है ना, इसे काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करता है एंड इसे प्रोटेक्ट भी करता है।
सो, ये तो हो गई हमारी ऊपर की केयर। अब इंटरनली केयर करना भी बहुत ज़रूरी है। कुछ ऐसा नहीं करने को कह रही हूँ मैं, बहुत सिंपल है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगेगा आप लोगों को।
सो, मैं यहाँ पे खा रही हूँ खरबूजा। तो खरबूजा, तरबूज, मैंगो, खीरा, ककड़ी, ये सब गर्मियों के फ्रूट्स हैं, काफ़ी अच्छे भी लगते हैं गर्मियों में। सीजनल फ्रूट्स में क्या होता है, आपको न्यूट्रिशनल वैल्यू काफ़ी हाई मिलती है, इनका फ्लेवर काफ़ी ज़्यादा नेचुरल होता है, आर्टिफिशियल नहीं होता, बिकॉज ये नेचुरली पकते हैं। और ये इनके अंदर बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है, न्यूट्रिशन वैल्यू काफ़ी हाई मिलती है और बिल्कुल भी मतलब आपको आर्टिफिशियल फ्लेवर मिलेगा ही नहीं इसमें, क्योंकि ये नेचुरली पकते हैं और प्रिजर्व होते हैं।
सो, ये तो एक नॉर्मल रूटीन हो गया जो आपको फॉलो करना है, डेली आपको फॉलो करना है। बट मैं कुछ ऐसे टिप्स भी बताऊंगी जो आप वीकली या twice a month, thrice a month follow कर सकते हो, जो आपको एक्स्ट्रा पैम्पर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है अपनी स्किन को। तो इसके लिए मैं कुछ मैं कुछ स्टेप बताऊंगी आपको, डी आई वाईज बताऊंगी जो आप कर सकते हो।
सो एक्सफोलिएशन के लिए मैं ले रही हूँ कॉफ़ी, ब्राउन शुगर, हनी। इन तीनों के बहुत सारे बेनिफिट हैं आपकी स्किन के लिए। ये ना आपके ब्लड सर्कुलेशन को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करता है, आपके स्किन को यूथफुल बनाता है, रेडिएंट बनाता है, dead skin, excess oil, black heads, white heads, इन सबको रिमूव करता है, बहुत ज़्यादा ग्लो प्रोवाइड करता है आपकी स्किन को। और हनी तो आपकी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज भी करता है और आपके पोर्स को बहुत अच्छे से क्लीन करता है। तो ये तीनों चीज़ें आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करने के लिए बहुत अच्छी है। आप इसको एज एक्सफोलिएटर यूज़ करो and you will see the result. Exfoliation के बाद हम अप्लाई करेंगे फेस पैक। फेस पैक के लिए मैं ले रही हूँ बेसन, दही और लेमन। इन तीनों को भी मिक्स करके काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं। बेसन क्या करता है, आपके डर्ट को क्लीन करता है, एक्सेस ऑयल जो आपकी स्किन प्रोड्यूस करती है उसको रिमूव करता है, टैन को रिमूव करता है और बेसन ना आपकी स्किन को काफ़ी अच्छा ग्लो भी प्रोवाइड करता है। और दही क्या करता है, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, एक्ने से प्रिवेंट करता है, आपके पोर्स को टाइट करता है, आपकी स्किन के टेक्सचर को इवन आउट करता है। और लेमन के तो बहुत सारे फ़ायदे हैं, आपके एक्ने स्कार्स को फेड करता है, डार्क स्पॉट्स, पिगमेंटेशन, इनसे फाइट करता है, पिंपल से फाइट करता है, आपकी स्किन को नेचुरली लाइट बनाता है। और इसको लगाने के बाद दस मिनट बाद आप इसे धो लें and you will see the result.
तो हमारा एक्सफोलिएशन हो गया, फेस पैक लगा लिया हमने अच्छे से, स्किन अच्छी अच्छी हो गई है। ना एक और चीज़ है जो कि मैं जो कि मैं आपको रिकमेंड करूँगी, बट वो ऑप्शनल है, अगर आप करना चाहते हो तो करो। वो है एक DIY फेस मिस्ट फेस मिस्ट आपको फेस में ज़रूर लगाना चाहिए बिकॉज़ इससे आपकी स्किन क्या होती है हाइड्रेटेड फील करती है मॉइस्चराइज रहती है और जो आपके एक्सेस ऑयल प्रोड्यूस होता है और सीबम निकलता है उसको भी काफ़ी हद तक कंट्रोल कर दिया। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ एक DIY फेस मिस्ट जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। आपको चाहिए कुकुम्बर जूस और एलोवेरा के पीसेस, रोज़ वाटर और थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो। इसको अच्छे से मिक्स कर ले और एक स्प्रे बॉटल में आप इसे रख ले। तो आप एक हफ्ते स्टोर कर सकते हो फ्रिज के अंदर, एक हफ्ते चल जाएगा आपका आराम से। एक हफ्ते बाद अगर आपका फेस मिस्ट बच जाता है तो आप उसे फेंक दो और दूसरा बना लो, उसको यूज़ मत करना, एक हफ्ते बाद वो ख़राब हो जाता है। आप एक हफ्ते तक इसे यूज़ कर सकते हो और इसको अपने फेस पे दिन में दो से तीन बार अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो। आप ना एक हफ्ते के अंदर अंदर ना रिजल्ट देखोगे, आपकी स्किन इतनी ज़्यादा मतलब क्लीन हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी, ग्लोइंग हो जाएगी, हाइड्रेटेड हो जाएगी, मॉइस्चराइज हो जाएगी, नरिश्ड हो जाएगी और हेल्दी हो जाएगी, मतलब सब कुछ हो जाएगी। बहुत अच्छा फील करोगे आप। आप ट्राई करो, फिर बताना खुद से ही, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो ये थे हमारे skin care tips, DIYs कुछ। अगर आप लोगों को ये ज़रा भी हेल्पफुल लगते हैं, आपको पसंद आए और आप इन्हें फॉलो करना चाहते हो तो ज़रूर फॉलो करना, ट्राई करना और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मेरी वीडियो को लाइक कर देना एंड मुझे कमेंट करके बताना आपको DIYs करना पसंद है कि नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye guys.